नमस्कार दस्तर केसे हैं आप? आपके लिए आज और लेकर आया हूँ सुबत्र कुमर चोहन की कहानी अमराई उस अमराई में सावन के लगते ही जुला पड़ जाता और विजय दश्मी तक पड़ा रहता शाम सुबत तो बालक बालेकाई और रात में अतिक तर यूतियां उस जुले की शुबा बड़ा थी यह उन दिनों की बात ही जब सत्यागर आंदोलन अपने पूर्ण विकास पर था सारे भारत वर्ष में समरागनी दधक रही थी दमन का चक्र अपने पूर्ण विक से चल रहा था अकबारों में लाटी चार्ज, गोले कान, गिरपतारी और सजा की धुम के अतिरिक और कुछ रहता ही न था इस गाव में भी सरकार की दमन का चक्र चल चुका था कॉंग्रेस के सबापती और मंद्री पकड़ कर जहल में बंद कर दिये गये थे इस दिन राखी थी, बहने अपने भाईयों को सदा इस अमराई में ही राखी बांदा करती थी यहां सब लोग एकत्र होकर तोहार मनाय करते थे अपने भाईयों को पहले कुछ खिलाती, माला पहिनाती, हाथ में नारियल देती और तिलक लगा कर हाथ में राखी बांदते हुए कहती भाई इस राखी की लाज रखना, लड़ाई के मैदान में कभी पीठ न दिखाना एक तरब तो राखी का चिता करशक द्रशे था, दूसरी और छोटे छोटे बच्चे और बच्चियां जूले पर जूल रहे थे इनके सूकुमार रदयों में भी देश प्रेम के नन्ने नन्ने पोदे प्रस पुटेत हो रहे थे बहादुर के साथ देश के हित के लिए फासी से लटक जाने में वे भी शायद गौरोफ समझते थे पहले तो लड़कियां कजली गा रहे थी, एक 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 छोटा बलब गा उठा, जंडा उचा रहे हमारा फिर क्या था, सब बच्चे कजली बजली तो गए भूल और लगे चिल्ला ने, जंडा उचा रहे हमारा इसकी खबर ठाकुर सहाब के पास पहुची, अमराई उन्ही की थी, अभी तीन ही महीने पहले वे राह सहाब हुए थे आन्रेरी मजिस्ट्रेट वो थे ही और थे सरकार के बड़े भारिक खेर ख़़ा, जब उन्होंने सुना कि अमराई तो अस्वयोग्यों का अड़्डा बन गई है, प्रायर इस परकार वहां रोज ही होता है, तो वे बड़े गबराई, फोरन गोड़ा कस्वा कर अमराई की वो चल पड़े, किन्तु उनके पहुंचने के पहले ही वहाँ पुलिस भी पहुंच चुकी थी, ठाकुर साब को देखते ही दरोगा नियामत अले ने बिगड़ कर कहा, ठाकुर सहाब आप से तो हमें ऐसी उम्मेद न थी, मालूम होता है कि आप भी उनी में से हैं, ये सब आप ही की तव्यत से हो रहा है, लेकिन इससे अमन में खलल पड़ने का खत्रा है, आप पांस मिनट के अंदर ही ये सब मजमा यहां से हटवा दीजी, वरना हमें मजबूर होकर लाठियां चलवाने पड़ेंगी, ठाकुर सहाब ने नम्रता से कहा, दरोगा जी, जरा सबर र तो था ही, बोले फिर भी में आपको पहले से आगह कर देना चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा दस मिनट लगे नहीं, तो मुझे मजबूरन लाठियां चलवाने ही पड़ेंगे, ठाकुर सहाब ने गोड़े से उतर कर अमराय में पेर रखा ही था कि उनका साथ साल का नात इसकी बड़ी बहन कांती, जिसकी उम्र करीब 9 साल की थी, दानी रंग की साड़ी पही ने आकर ठाकुर सहाब से बोली, दादा ये विजय लकडी की तलवार लेकर बड़े बहादुर बनने चले ही, मैं तो दादा स्वराज का काम करूंगी और चर्खा चला-चला कर देश क तो आजाद कर दूंगी, फिर दादा बतलाओ, मैं बहादुर बनूंगी की ये लकडी की तलवार वाले, विजी की तलवार का पहला वार कांती पर ही हुआ, उसने कांती की और गुस्य से देखते हुए कहा, देख लेना, किसी दिन फासी पर न लटक जाओं तो कहना, लकड नियमत अली ने अपने जवानों को लाठियां चलाने का हुक्म देही तो दिया, देखते ही देखते अमराई में लाठियां बरसने लगी, आज अमराई में ठाकुर साब के भी घर की स्त्रियां और बच्चे थे, और गाहों के भी प्राय सभी घरों की स्त्रियां, बच्चे और युवक त्योहार मनाने आये थे उनकी थालियां, राखी, नारियल, केशर, रोली, चंदन और फूल मालों से सजी हुई रखी थी किन्तु कुछ ही देर बाद जिन थालियों में रोली और चंदन था खुन से बर गई जब पुलिस मजमे को तितर बितर करके चली गई तो देखा गया कि गाहिलों की संक्या करीब 30 की थी जिन में अधिकतर बच्चे, कुछ स्त्रियां और 8-7 युवक थे विजे को सबसे ज़्यादा चोट आई थी चोट तो कांति को भी थी किन्तु विजे से कम ठाकुर साब का तो परिवार का परिवार ही गाहिल था गाहिलों को उनके घरों में पहुंचाया गया और अमराय में पुलिस का पहरा बेट गया विजे के चोट गहरे थी, दशा बिगड़ती जा रही थी जिस समय वह अपने जिवन की अंतिम गणिया गिन रहा था उसी समय कोट से ठाकुर साब के लिए समन आया उन्हें कोट में ये पूछने के लिए बुलाया गया था कि उनका आम का बगीचा असयोग्यों का अड़ा कैसे और किसके हुक्म से बनाया गया ठाकुर साब भी आन्रेरी मजिस्ट्रेती का इस्तिपा राय साहबी का त्याग पत्र जेब में लिए हुए कोट महुचे उनका बयान इस परकार था मेरा बगीचा असयोग्यों का अड़ा कभी नहीं रहा है क्योंकि मैं अभी तक सरकार का बड़ा भारी खैरखवा रहा हूं मुझे सरकार की नीती पर विश्वास था और अपने घर में बेटा हुआ मैं अखवारी दुनिया का विश्वास कम करता था मुझे येकिन ही न आता था कि न्याय की आड में सरकार, नीरिह बालक, स्त्रियों और पुरुशों पर कैसे लाठियां चलवा सकती है परंतु आज तो सारा भेद मेरी आखों के ही आगे विशय लेक्षरों में लिखा गया है मेरा तो ये विश्वास हो गया कि इस शान विधान में जो परजा के हितकर नहीं है अवश्य परिवक्तन होना चाहिए हर एक हिंदुस्तानी का धर्म है कि वो शासन सुधार के काम में पूरा-पूरा सयोग दे मैं भी अपना धर्म पालन करने के लिए विवश्यों और यह मेरी राई साहिबी और आंद्रेली मजिस्टेटी का त्याग पत्र है ठाकुर साहब तुरंत कोट से बाहर हो गया दूसरे ही दिन से उस अम्राय में रोज ही कुछ आदमी राश्टी गान गाते वे गिरपतार होते और साट साल के बोड़े ठाकुर साहब को सरकार के इतने जिन की खेर खुआई के पुरुसकार स्वरो छो माइने की सक्त सजा और पांच सो रुपय का जुर्माना हुआ जुर्मान में उनकी अम्राय निलाम कर ले गई जहां हर साल बरसात में बच्चे जुला जुलते थे वहीं पर पुलिस के जवानों के रहने के लिए पुलिस चोकी बनने लगी तो दोस्तों सुबुत्रा को मारे चोहन अमराई कहानी आपको कैसे लगी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत पूलिएगा